हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी कैसे हैं? आशा करती हूँ आप सब बहुत बहुत अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल में। सुबह का टाइम है और अभी बज रहे हैं सुबह के आठ यहाँ पर और मैं बना रही हूँ यहाँ पर टेस्टी सा नाश्ता। तो आज के नाश्ते में टेस्टी वाला ऑमलेट और साथ में है मैगी। मैगी को मैं बिल्कुल सिंपल सा यहाँ पर बनाने वाली हूँ। मसाले के साथ मैंने इसे अच्छी तरह से मिलाकर थोड़ा सा उबाल लिया था और उसके बाद मैं इसमें बस थोड़ा सा नमक डालूँगी और फिर इसमें थोड़ा सा सॉस डालूँगी। आज कोई भी वेजिटेबल नहीं डालूँगी, बिल्कुल सिंपल का सिंपल सा ही बनाऊँगी। इस तरह से बना के भी खाने से कभी-कभी बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो देखिए यहाँ पर हमारा नाश्ता बन के बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब मैं यहाँ पर प्लेट को लगा लूँगी। फ्रेंड्स, आज है संडे और आज मैं फटाफट से यहाँ पर खाना बनाने वाली हूँ क्योंकि मुझे करना है बहुत ही इम्पोर्टेंट सा काम। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पर जो नाश्ता है वो बन के बिल्कुल रेडी हो चुका है, उसे कर लेते हैं और उसके बाद मैं कर लूँगी लंच की तैयारी। तो हम लोगों ने नाश्ता कर लिया है, अब मैं लंच की तैयारी कर लूँगी। सबसे पहले मैं यहाँ पर वेजिस को कट करके और फिर मैं यहाँ पर खाना बना लूँगी। तो चावल को मैंने इंडक्शन में चढ़ा दिया है और आज मैं बनाने वाली हूँ पूई भाजी। तो यहाँ पर मैंने पूई साग को कट कर लिया है, साथ में मैंने कुमड़ा को यहाँ पे कट कर लिया है और फिर मैंने दो तीन लहसुन की कलियाँ भी छील ली है। और अभी मैं देखिए कटहल के बीजों को कट कर रही हूँ। पूई भाजी के साथ कटहल का बीज खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो ये ना पके कटहल के बीज थे जिनको सुखाकर मैंने रख दिया था बहुत सारा, और जब भी पूई भाजी लाएंगे ना तब उसमें थोड़ा थोड़ा सा डालकर हम लोग खाने वाले हैं। आप इस तरह से एक बार ज़रूर खा के देखिएगा, कटहल के बीज बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो देखिए इनको ना बीच में से कट कर लूँगी और बिल्कुल छोटा छोटा मैं कट कट कर दूँगी क्योंकि ये थोड़े से सख्त होते हैं। तो बस सब्जियां मेरी कट हो चुकी है और इनको मैं चढ़ा दूंगी और उसके बाद मैं कट करने वाली हूँ मछलियाँ, क्योंकि यहाँ ना हस्बैंड जी डैम से बिल्कुल ताज़ी वाली मछली लाए हैं। छोटी मछली है लेकिन बिल्कुल ताज़ी है और इसमें ना बहुत ज़्यादा इसकी अगर सब्ज़ी बनाना तो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो देखिए मैं ही इसे कट कर रही हूँ क्योंकि आज उनके पास बिल्कुल भी टाइम नहीं है और मुझे कट करने के लिए ना बहुत सा टाइम लगेगा क्योंकि मछलियाँ मुझे अच्छे से कट करनी आती ही नहीं है। तो देखिए ले देखिए मैंने मछलियों को कट भी कर लिया है, हल्दी नमक लगा के उनको मैंने फ्राई करके अब उनकी टेस्टी सी मैं जो है ना सब्ज़ी बना रही हूँ। तो बिल्कुल मैं इसका रसा बनाऊँगी, सिर्फ ज़ीरा अदरक मसाले डालकर मैंने सिंपल सा इसका ग्रेवी बना लिया है। तो देखिए हमारा जो लंच है ना वो बन के बिल्कुल रेडी हो चुका है। और अभी मैं करने वाली हूँ दाल, मतलब जो चना दाल है ना उसे मैं आज तैयार करने वाली हूँ अपने हाथों से। तो देखिए चना दाल था बहुत दिन का और उसमें ना थोड़े से कीड़े भी लग गए थे, तो मैंने इनको थोड़ा सा फ्राई कर लिया, मतलब कढ़ाई में मैंने इनको बस ऐसे ही सादा फ्राई कर लिया, थोड़ा सा गर्म कर लिया। उसके बाद मैं इसे सिलबट्टे में इस तरह से तोड़ रही हूँ और इस तरह से तोड़कर इसके छिलके है ना अलग हो जाएंगे और जो चना दाल है वो अलग हो जाएगा। फिर मैं इन चना दाल का टेस्टी वाला पकौड़ा बनाऊंगी क्योंकि इसको ना अभी नहीं खा सकते, थोड़ा थोड़ा सा कीड़ा भी लगा है।
तो इसको चुनने का तो टाइम नहीं था, इसीलिए मैंने ऐसा किया है और बहुत ज़्यादा पुराना था फ्रेंड्स। तो देखिए इस तरह से हम इसे अभी झाड़ लेंगे और इसके बाद हमारा जो है ना चना दाल अलग हो जाएगा और जो कचरा है वो बिल्कुल अलग हो जाएगा। बिल्कुल देसी स्टाइल में मैं दाल आज बना रही हूँ मतलब तैयार कर रही हूँ। और इस तरह से देखिए दाल हमारा रेडी हो चुका है, इसके बाद हम इसके पकौड़े भी ज़रूर बनाएँगे। बस फ्रेंड, अब मैंने नहा लिया है और आ गई हूँ मैं मंदिर में और यहाँ देखिए मंदिर का सारा सामान मैंने बाहर निकाल दिया है, क्योंकि आज मैं मंदिर को बहुत मतलब अपने मन से डेकोरेट करने वाली हूँ। जो भी घर में मिला मुझे उसी से डेकोरेट करूँगी, कुछ बाहर से नहीं लाने वाली हूँ। तो घर में मुझे लाल कलर का पेंट मिल गया तो मैं उसी से डेकोरेट करने वाली हूँ। तो यहाँ देखिए मैंने नहा लिया था और उसके बाद सारे मंदिर का जो सामान है उसे बाहर निकाल दिया है। फ़ोटो वगैरह जो भी था सब मैंने निकाल दिया। फिर अच्छी तरह से मंदिर के मैंने सफाई कर ली, पूरे जाले वगैरह जो भी था सब मैंने यहाँ से निकाल दिया। और सबसे पहले मैं यहाँ पे पेंट करूँगी, उसके बाद मैं मंदिर को यहाँ पर बैठाऊँगी। तो इस तरह से अपने हाथों से तैयार करने वाली हूँ मैं मतलब जो भी मुझसे बन सके और डेकोरेट भी खुद से ही मैं करने वाली हूँ फ्रेंड्स। तो यहाँ देखिए मैंने ने कलर लगा चुका है, लग लग चुका है यहाँ पर और अभी ये सूखा नहीं है तो अभी थोड़ा सा गीला है, तब तक मैं है ना फ़र्श की अच्छी तरह से पोछा वगैरह कर लेती हूँ जब तक ये सूख जाए। और और अब हम मंदिर के डेकोरेट करेंगे। तो देखिए कितना अच्छा लग रहा है मंदिर। मैंने इसे थोड़ा सा ऊंचा बैठा दिया है मंदिर को और इधर से मैंने सजा दिया है और कलर की वजह से बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था ये। इधर से मैंने जो सारा सामान है उसे रख दिया है फ्रेंड्स और मंदिर का डेकोरेट बिल्कुल अलग लग रहा है, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। बस मैंने अपने हाथों से तैयार कर लिया मंदिर को, काफ़ी अच्छा लग रहा है फ्रेंड्स, मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है। आप लोग अपने कमेंट्स में बताइएगा कि मेरे मंदिर का नया लुक आपको कैसा लगा फ्रेंड्स। तो इस तरह से मंदिर का डेकोरेट हो चुका है और ऊपर में है ना मैंने सारे जो भगवान जी है उनको भी इधर से रख दिया है। नीचे मैंने एक ओढ़नी लगा दी थी और इस तरह से मंदिर का काम मेरा हो चुका है फ्रेंड्स। और अब मैं मिल रही हूँ आपसे शाम को। शाम की आरती वगैरह करने के बाद मैं आ गई हूँ डिनर बनाने के लिए और आज के डिनर में मैं कुछ स्पेशल बनाने वाली हूँ फ्रेंड्स। तो कुछ स्पेशल है इसीलिए आपके साथ शेयर कर रही हूँ क्योंकि मैं भी इसे फर्स्ट टाइम बनाई बना रही हूँ। मैंने इसे यूट्यूब में देखा था कि शिमला मिर्च के अंदर आमलेट को डालकर फिर इसे बनाते हैं। तो मैंने एक बड़ा सा शिमला मिर्च ले लिया है और उसके तीन टुकड़े कर लिए हैं बराबर में और यहाँ पर मैंने चार अंडे को तोड़ लिया है। अब इसमें थोड़ा सा हल्दी डालेंगे, थोड़ा सा मिर्च पाउडर डालेंगे, थोड़ा सा नमक डालेंगे फ्रेंड्स, थोड़ा सा ज़ीरा पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला, मतलब चाट मसाला आपके पास जो हो वो मसाला डाल दीजिएगा। बस अब हम इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। शिमला मिर्च के अंदर इसे डालकर और इसका टेस्टी वाला आमलेट बनाएंगे। बिल्कुल नई रेसिपी है और मैं फ़र्स्ट टाइम बना रही हूँ। देखते हैं कैसा बनता है, है ना। तो मैंने इसे अच्छी तरह से घोल लिया है। अब हम कढ़ाई को चढ़ा देंगे और उसमें थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे। सबसे पहले शिमला मिर्च को हम थोड़ी देर तक पकने देंगे। तो देखिए मैं शिमला मिर्च को डालकर थोड़ी देर तक ढक के इनको पकने दूंगी। उसके बाद मैं इसमें थोड़ा थोड़ा सा जो है ना आमलेट डालते जाऊंगी।
मतलब अंडा डालते जाऊँगी और थोड़ा थोड़ा सा ही डालना है क्योंकि बाजू से ये फैलेगा फ्रेंड्स। तो बिल्कुल हल्का हल्का आप डालते जाइएगा, थोड़ा थोड़ा सा पकेगा, फिर आप थोड़ा थोड़ा सा डालते जाइएगा। फिर भी देखिए साइड से फैल गया है, इस तरह से बनेगा। और यहाँ देखिए एक साइड मेरा हो चुका है, तो एकदम बिल्कुल फुला फुला सा और देखने में ना बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था। और इसे हम और थोड़ी देर पकने देंगे। एक साइड हमारा हो चुका है, अब दूसरी साइड हम इसे पकने देंगे। थोड़ा सा ढक देते हैं और फिर इसे थोड़ी देर तक हम इस तरह से आँच में रहने देंगे और इस तरह से ये पक जाएगा, बिल्कुल फूला फूला सा और थोड़ा सा आसपास फैल भी जाएगा, पर कोई बात नहीं। इस तरह से न्यू रेसिपी है तो पहली बार है और देखने में तो बहुत ज़्यादा अच्छी लग रही थी। तो मैं चाकू की मदद से देख रही थी कि अंदर बिल्कुल पक चुका है कि नहीं, तो बिल्कुल हमारा जो एग है वो बिल्कुल अंदर में पक चुका है फ्रेंड्स। तो रेसिपी हमारा बन के बिल्कुल रेडी हो चुका है। साथ में मैंने यहाँ पे रोटियाँ भी बना ली है और यहाँ पर मैंने झींगा की सब्ज़ी बनाई है। तो ये देखिए नई सी रेसिपी है और इस तरह से मैंने ट्राई किया है। अब इसे खा के देखते हैं कि ये कैसा बना है। तो ये हो चुकी है, दोनों तरफ से ये फ्राई हो चुकी है फ्रेंड्स। तो अब मैं इसे उतार लूँगी। अंडा जो ऑमलेट है ना, हम कई प्रकार से खाते हैं, पर इस तरह से एक बार बना के ज़रूर खाइएगा। तो हमारा डिनर बन के बिल्कुल रेडी हो चुका है। मैंने यहाँ पे डिनर लगा लिया है, तो हम कर लेते हैं यहाँ पर डिनर फ्रेंड्स, और आपसे लेती हूँ यही तक की विदा। बाय बाय, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड नाइट।